आज हम बनाएंगे बटाटा पोहा, जो महाराष्ट्र का बहुत ही फेमस ब्रेकफास्ट है। पोहा परफेक्ट कैसे बनता है दोस्तों कि वो खिला खिला भी हो, ड्राई बिल्कुल भी ना हो, अच्छा खासा मॉइस्ट हो। ये देखिए हमारा पोहा बिल्कुल अलग अलग है। तो चलिए ये मज़ेदार सा बटाटा पोहा बनाना शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ कप पोहा। पोहा आपको एकदम बारीक वाला नहीं लेना है, थोड़ा सा जाड़ा पोहा लेना है, ठीक है जी। ये मैंने डेढ़ कप लिया है। मैं इसको खुले नल के नीचे या खुले पानी के नीचे मैं इनको वॉश नहीं करती हूँ। मैंने एक स्ट्रेनर पर पोहा रख कर के यहाँ पर अभी मैंने थोड़ा थोड़ा सा पानी जो है वो डालना शुरू किया है। अब मैं इनको ऊपर नीचे कर देती हूँ ताकि ये अच्छे खासे मॉइस्ट हो जाए। उसके बाद एंड में मैं थोड़ा और पानी ऐड करूँगी। पहले मैं स्लो स्लो पोहे को भिगा लेती हूँ, आप यूँ कह सकते हैं। तो ये देखिए लगभग हमारा पोहा जो है वो भीग चुका है। अब एंड में हम थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड करेंगे, यानी कि एक कप जो पानी मैंने लिया है वो मैं पूरा यहाँ पर यूज़ कर लूँगी। तो चलिए हमने पूरा पानी इस तरीके से डाल दिया है। अब ये पोहा बहुत ही अच्छे से भीग भी गया है और नीचे जो है ना एक्स्ट्रा पानी ड्रॉप हो रहा है हमारे बाउल के अंदर। दस मिनट के लिए मैं ऐसे ही इनको साइड में रख देती हूँ। ये देखिए पानी नीचे ये ड्रिप होकर के गिरने देते हैं इसको। यहाँ पर मैंने एक लाल आलू को बॉयल करके क्यूब में कट कर लिया है। ये लाल आलू है इसलिए थोड़ा सा डिसकलर आपको नज़र आ रहा है। मीडियम की प्याज है और फाइन चॉप की हुई हरी मिर्च है। हम यहाँ तड़का बना रहे हैं जब तक हमारा पोहा उधर मॉइस्ट होकर के अच्छा फूल जाएगा। तेल गरम हो गया, मैंने खड़ा ज़ीरा डाल दिया, खड़ी राई डाल दिया है मैंने। और अब हम डाल देंगे इसके अंदर ये हमने तीन से चार हरी मिर्च को फाइन चॉप करके लिया था, मैंने ये डाल दिया। अब मैं यहाँ पर दोस्तों प्याज डाल रही हूँ क्योंकि मेरा आलू जो है ना वो पहले से बॉयल है। अगर आपका आलू पहले से बॉयल नहीं है, रॉ है, तो आप यहाँ पर प्याज से पहले आलू डालेंगे। आलू जब गल जाएगा उसके बाद फिर आप प्याज ऐड करेंगे। फिर मैंने करी लीफ डाल दिया है दोस्तों और अब प्याज को सिर्फ ट्रांसलूशन होने तक पकाना है। इसलिए अगर आपका आलू पहले से कच्चा है तो आलू गल जाएगा, उसके बाद आप प्याज डालेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इस रेसिपी में प्याज को हमें ब्राउन नहीं होने देना है, हमें प्याज को सिर्फ ट्रांसलूशन होने तक पका लेना है। अब मैंने यहाँ पर पीनट डाल दिया है और एक मज़े की बात यह है कि हमारा जो पीनट है वो ऑलरेडी रोस्टेड है, रॉ पीनट नहीं है, तो इसलिए मैं इसको ज़्यादा देर के लिए कुक नहीं करने वाली हूँ। अगर आप रॉ पीनट यूज़ कर रहे हो तो आप तड़के के बाद में फ़ौरन से रॉ पीनट ऐड करिएगा, आलू के साथ में ही ऐड कर दिएगा तो भी चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर फ्लेवर को थोड़ा सा इन्हेंस करने के लिए मैंने हाफ टी स्पून के जितना शुगर डाल दिया और ये हमारा बॉयल किया हुआ आलू हमने डाल दिया। अब भाई क्या करना है, आलू तो ये पहले से कुक है, मतलब फुल डन है, इनको गलाना है नहीं। थोड़ा सा हम स्टर करेंगे और फटाफट से ये रेसिपी बहुत ही क्विक है, बहुत ही जल्दी रेडी होती है।
मैंने इसके अंदर हाफ़ टी स्पून हल्दी डाल दिया है। मुझे बहुत ज़्यादा डार्क कलर के ना एकदम येलोइश पोहा नहीं पसंद है, मुझे हल्का सा येलो कलर पसंद है, इसलिए अपने पसंद के अकॉर्डिंग आप हल्दी और मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डाल दिया है मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब हम चलते हैं पोहे की तरफ। ये देखिए हमारा पोहा, आप खुद देख सकते हैं दोस्तों कैसे खिला खिला ये बना हुआ है। मैं स्पून से इनको स्टर कर रही हूँ, बिल्कुल भी गट्टे नहीं बने हैं, यानी कि आपस में बिल्कुल भी ये जुड़े नहीं हैं। अभी ये जब ऑयल के अंदर जाएंगे तो ये और ज़्यादा खिले खिले बन करके रेडी हो जाएंगे। तो देखिए आप, मैं इनको गिरा रही हूँ तो आपको खुद ही अंदाज़ा हो रहा होगा कि हाँ ये पोहा जो है वो चिपका नहीं है। अच्छा, इसकी जो सर्विंग है ना, जितनी क्वांटिटी मैंने ली है, पहले मैं आपको ये दिखा दूँ। ये देखिए कितना अच्छा ये फूल गया है। ये टोटल ये जो सर्विंग है दोस्तों, ये चार सर्विंग है, चार लोग बहुत ही आसानी से इसको खा सकते हैं। अगर आपको कांदा पोहा बनाना है, भाई बटाटा पोहा और कांदा पोहा में फ़र्क क्या है? कुछ फ़र्क नहीं है जी, बस बटाटा हटा दीजिए और कांदा थोड़ा सा बढ़ा दीजिए तो वो बन जाएगा कांदा पोहा। और इसके अंदर मैंने बटाटा डाल दिया है तो ये हो गया बटाटा पोहा। मुझे बटाटा पोहा, मेरी फैमिली में सबको बटाटा पोहा ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा आलू ऐड करती हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर मैं एक सीक्रेट, मैं मेरा अपना खुद का एक एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, जो मैं डालना चाह रही हूँ, डालने जा रही हूँ। ये है एक पिंच, आपने देखा मैंने पिंच के अंदर लिया है, क्या है ये? गरम मसाला। ये मैं खुद अपनी तरफ से ऐड करके मैंने देखा है कि पोहे के अंदर बहुत ही अच्छी सी एक जान आ जाती है। तो आप ये रेसिपी इस तरीके से एक बार प्लीज़ ट्राई करिएगा। एक पिंच इसके अंदर आप वो गरम मसाला और मैंने उसके बाद में लेमन जूस और हरा धनिया डाल दिया है। बस देखिए कितनी क्विक रेसिपी है और ये रेडी हो गया है। पोहा हमारा बिल्कुल खिला खिला है। मैं इससे ज़्यादा अगर इसको कुक करूँगी तो फिर ये ड्राई हो जाएगा। मुझे कोई भी इसके ऊपर वाटर स्प्रिंकल नहीं करना है, ना ही इसको ढकना है, बस मैंने इनको सिर्फ स्टर किया है, ठीक है। और अब मैं फटाफट से इनको कर लेती हूँ डिश आउट, क्योंकि मैंने लेमन जूस भी इसके अंदर ऐड कर दिया और कुछ अब बाकी नहीं रह गया है और ये बहुत ही अच्छा गर्म हो गया है। चलिए फटाफट हम इसको सर्विंग प्लेट में लेते हैं। और अब आप खुद देख सकते हैं, मुझे बोलने की भी ज़रूरत नहीं है कि पोहा बिल्कुल खिला खिला बन कर के तैयार हुआ है। पोहा तो इंदौरी भी बनता है, उज्जैन का भी, ग्वालियर का भी, वो भी हम रेसिपी आपके साथ में ज़रूर शेयर करेंगे। तो आई होप कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप इसके ऊपर चाहें तो बारीक वाली सेव भी डाल करके सर्व कर सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरा ऑफर्ड के लिए लाइक करिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर दीजिएगा। Thanks for watching.